Hello guys, welcome to PROFECTUS'S। आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ एक नया वीडियो जिसमें मैं आप सभी को पढ़ाने वाला हूँ एक नया चैप्टर English सब्जेक्ट का है, Maharashtra board का, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का। इस चैप्टर का नाम है do schools really kill creativity. ये हम जानेंगे इस चैप्टर में और ये चैप्टर माइंड मैप माइंड मैपिंग में बेस है। चलिए जानेंगे माइंड मैपिंग क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जूलियन एस्टल, जूलियन एस्टल कौन है? डायरेक्टर एजुकेशन, एजुकेशन के डायरेक्टर हैं आरएसए में। प्रीवियसली इससे पहले उन्होंने कहाँ काम किया? Number ten Downing, Downing Street में, जो कि कौन से पोजीशन पे थे? डेप्यूटी डायरेक्टर थे ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के। इसमें policy unit and senior policy adviser का भी उन्होंने काम किया प्राइम मिनिस्टर में। प्राइम मिनिस्टर कौन था उस टाइम में? निक क्लेग। प्रीवियसली उससे भी पहले उन्होंने कहाँ, कहाँ काम किया है? He was the director of Centre Forum. Centre Forum के डायरेक्टर थे। West minister, Westminster based think tank. He has also work as, उससे भी पहले मतलब उन्होंने बहुत सारे कई काम किए। इससे पहले उन्होंने कहाँ काम किया? पोस्ट कन्फ्लिक्ट एडवाइज़र थे कहाँ के? ब्रिटिश गवर्नमेंट के, वाइट हॉल में। और यूनाइटेड नेशन, जो वाइट हॉल है यूनाइटेड नेशन में बेस है बोस्निया एंड कोसोवो में। इन मोस्ट वॉच एक शो है टेड टॉक नाम का, अभी भी आता है वो शो। उसमें एक एजुकेशनलिस्ट सर केन रॉबिन्सन, इन्होंने बता क्लेम किया था, इन्होंने बताया था कि Schools Really kill creativity. उन्होंने कहा था कि स्कूल्स जो स्टूडेंट के अंदर Creativity होती है उसको मार देती है। Arguing that we don't grow into creativity. उन्होंने कहा कि हम लोग Creativity के अंदर नहीं जम, मतलब ग्रो हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, Creativity के बाहर ही, मतलब हमें क्रिएटि-, Creativity से लेना देना कुछ नहीं, हमें कुछ और ही सिखाया जा रहा है। तो ये उन्होंने कहा था सर केन रॉबिन्सन ने। क्रिएट, फिर रॉबिन्सन ने क्या कहा, creativity, creativity is as important as literacy. जितना भी, जितना हमारे लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है, पढ़े, पढ़े लिखे रहना इंपॉर्टेंट है, उतना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है Creativity। तो we should afford it at the same status. तो हम, हमें ये Creativity और लिटरेसी ये दोनों को साथ में ही रखना चाहिए। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। गाइस जो मैंने आपको लास्ट स्लाइड में पढ़ाया है वो इस स्लाइड में इसको माइंड मैपिंग, मतलब कि एक छो-, छोटे से एकदम पूरा का पूरा पैराग्राफ जो मैंने आप, आपको बताया इससे पहले, वो एक छोटे से डायग्राम में आपको दिखाना है, तो इसको बोलते हैं माइंड मैपिंग। माइंड मैपिंग देखिए इसमें क्या है, सर केन रॉबिन्सन ने क्या क्या कहा था। Schools kill creativity, जो कि, जो कि मैंने आपको बताया, एजुकेशन को छोड़ के हमें कुछ और, मतलब आउट ऑफ Creativity एजुकेशन सिखाया जा रहा है हमें। Creativity to be acquired in education itself, मतलब जैसे जैसे हम एजुकेशन लेते हैं वैसे हमें Creativity भी लेना चाहिए। तो ये डॉक्टर केन रॉबिन्सन ने कहा था। चलिए अब चलते हैं गाइस नेक्स्ट स्लाइड पे। फिर जो उन्होंने क्या कहा, ट्रू ट्रू Creativity क्या है, is based on knowledge which in turn based on literacy. जो ट्रू Creativity है वो वही जाके आगे लिटरेसी में कन्वर्ट होती है, यही इन्होंने कहा था। Our schools where children develop the literacy skills on which all further learning depends are therefore not killing creativity. उन्होंने कहा कि जहाँ पे हमारे स्कूल, हमारे स्कूल में जहाँ हमारे चिल्ड्रंस ग्रो होते हैं, जहाँ पे पढ़ाई लिखाई करते हैं, वहाँ पे लिटरेसी Creativity को किल किया जा रहा है। वहाँ पे ये नहीं सिखाया जा रहा, Creativity को कल्टीवेट नहीं किया जा रहा, Creativity नहीं सिखाया जा रहा, वहाँ पे कुछ और ही सिखाया जा रहा है। तो उन्होंने ये बताया इसमें। फिर उन्होंने एक एग्जाम्पल भी लिया था उनकी अपने ही सिटी में से।
एक यंग गर्ल का नाम है जिसका नाम गिलियन लिन था। वो उसका at age at the age of eight मतलब वो आठ साल की लड़की थी, was already was a problem student. वो बहुत ही एक वीक स्टूडेंट थी, इसलिए इन्होंने उनका एग्जाम्पल लिया with a probable learning difficulty due to her inability to sit still and concentrate. जैसा कि हमारे आजकल के स्कूलों में होता है कि हमें पाँच पाँच छः छः घंटा एक ही जगह पर बैठे रहना है और कंसंट्रेशन करके पूरा ध्यान लगा के हमें वो जो आगे टीचर आके बोलते हैं वो हमें सुनना है। तो वही वो जो ये लड़की थी जिन्होंने जो सर ने एग्जांपल लिया, सर लिन ने गिलियन गिलियन लिन का एग्जांपल लिया, वो लड़की अच्छे उसके पास कंसंट्रेशन पावर अच्छा नहीं था, वो अच्छे से एक ही जगह पर बैठ नहीं सकती थी, उसको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता। विथ हर मदर व्हेन इसकी मम्मी को जब ये पता चला तो उस उसकी मम्मी ने उसको उस लड़की को डॉक्टर के पास लेके गए। डॉक्टर ने फिर उसको क्या बोला, चलिए जानते हैं नेक्स्ट स्लाइड में। डॉक्टर के पास ले जाने के बाद डॉक्टर ने क्या किया, उन उस उस लड़की को एक कमरे में बंद करके वहाँ पे एक रेडियो चालू करके छोड़ दिया उसको। फिर वो लड़की धीरे धीरे उस गाने को सुनते सुनते वो डॉक्टर उसकी मम्मी के साथ बा, बाहर चले गए और उनको मतलब उस कमरे में किसी को नहीं दिया, सिर्फ वहाँ पे वो गिलियन लड़की जो कि बीमार नहीं है, सब लोग को लगता था कि वो बीमार लड़की है, ध्यान नहीं लगाती है ऐसा वैसा, तो उन्होंने उस लड़की को वहाँ पे छोड़ दिया और एक स्पीकर लगा के। Gillian's not sick he said she she is a dancer. मतलब वहाँ पे उनकी डॉक्टर ने बताया जब भी वो लड़की ने जब भी उस डॉक्टर ने उस लड़की को एक कमरे के अंदर बंद कर दिया रेडियो के साथ, तो वो लड़की उठकर डांस करने लगी। तो उसकी डॉक्टर ने उसकी मम्मी को कहा कि आपकी बेटी बीमार नहीं है, आपकी बेटी डांसर है। Today at the age of 92, आज के दिन में वो 92, Gillian can look back on a long career in ballet dance. वो आज आज के एज में वो लड़की 92 की हो गई है, लेकिन अभी वो बहुत बड़ी, उसका जो करियर है बहुत बड़ा बैलेट डांसर है और म्यूज़िक थिएटर में बीत चुका है। So her become one of the world's most successful choreographer. वो एक वर्ल्ड की सबसे बेस्ट कोरियोग्राफर, सक्सेसफुल कोरियोग्राफर बन चुकी थी। With hits like Andrew Lloyd's Webber's के जो डांस है उसमें कोरियोग्राफ किया उसने। Phantom of the Opera among her many achievement, बहुत ऐसे बहुत सारे अचीवमेंट्स है उस लड़की के। Yet her school all अब all but written her off mistaking her extra, जो उसके स्कूल है उसके एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट को पहचान नहीं पाए, इसलिए इन्होंने इस इस चैप्टर में जो राइटर है उन्होंने कहा कि do schools schools really kill creativity. चलिए गाइस चलते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड पे। यहाँ पे गाइस जो मैंने आपको लास्ट दो पैराग्राफ में समझाया है वही यहाँ पे माइंड मैपिंग करके दिया गया है। गिलियन लिन नाम की जो लड़की थी वो आठ साल की लड़की थी, उसको एक प्रॉब्लम स्टूडेंट सब लोग बोलते थे, उसको कुछ ना कुछ प्रॉब्लम थे। उसके अंदर क्या प्रॉब्लम थी कि वो अच्छे से एक ही जगह पर बैठ नहीं सकती थी, सकती थी और कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाती थी। मेडिकल फिर डॉक्टर ने क्या कहा, डॉक्टर डॉक्टर ने एक घर में उसको अकेले छोड़ कर रेडियो चालू कर दिया, वो डांस करना शुरुआत कर दी। फिर वो डॉक्टर ने उसको उसकी मदर को कहा कि ये लड़की बीमार नहीं है, ये डांसर है। फिर उसका एक करियर म्यूजिकल थिएटर बैलेट डांसर में चल गया। वर्ल्ड्स मोस्ट सक्सेसफुल कोरियोग्राफर में उसके नाम आते हैं। स्कूल इग्नोर, मतलब स्कूल ने भी इग्नोर किया था उसके जो एक्स्ट्रा टैलेंट थे। तो यही गाइस इसमें माइंड मैपिंग में दिया गया है। ये चैप्टर अगर आपको समझ में आ रहा हो तो गाइस लाइक ज़रूर करना वीडियो को और शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ। चलिए चलते हैं गाइस अब नेक्स्ट स्लाइड पर।
A huge amount of research on skill acquisition has found that skills, skills कैसे, मतलब एक बहुत सारे स्किल एक्विजिशन मतलब स्किल एक्वायर करने के ऊपर जो रिसर्च हुई उन्होंने क्या देखा कि जो स्किल्स आते हैं वो कैसे आते हैं, ट्रेनिंग से, प्रैक्टिस से, यहाँ से आती है सब skills. Very very rarely generalize to other areas and मतलब कि कोई कोई ऐसे केसेस भी होते हैं जो स्किल्स कई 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 बार पहले से ही, मतलब ये बहुत रेयर है जो पहले पहले से ही बॉर्न बॉर्न से ही मिल जाता है। तो गाइस इसमें यही, ये चैप्टर में यही सब बताया गया है। It is certainly unhelpful and probably wrong therefore to talk about critical thinking skills. Critical thinking skills क्या होते हैं? Critical thinking is an important part of most disciplines. जो मोस्ट डिसिप्लिन पीपल होते हैं उनमें क्रिटिकल थिंकिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होती है। And if you ask a disciplinary experts to describe what they mean, मतलब अगर आपने किसी से, किसी डिसिप्लिनरी एक्सपर्ट से पूछा कि क्रिटिकल थिंकिंग मतलब क्या होता है, तो you may well find considerable similarities. तो मतलब उनमें आ, उनके आंसर्स में आप ज़्यादातर सिमिलरिटीज़ ही पाओगे जो उन्होंने, जो कहेंगे। मतलब कि एक मैथमेटिशियन क्या कहेगा जो कि क्रिटिकल थिंकिंग मतलब क्या होता है, एक हिस्टोरियंस क्या कहेगा एक कि क्रिटिकल, क्रिटिकल थिंकिंग मतलब क्या होता है। तो चलिए गाइस चलते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड पर। Same is true for creativity. जैसा कि हमने क्रिटिकल थिंकिंग के बारे में सुना वैसे ही Creativity के ऊपर भी creativity is not a single thing. मतलब यहाँ पे बताया गया Creativity कोई एक चीज़ नहीं है, but in fact a whole collection of similar. मतलब कि बहुत Creativity क्या है, सिमिलर चीज़ों के एक बहुत बड़ा ब्रंच है, बंच कलेक्शन है, बट डिफरेंट प्रोसेसेस। जो उसके कलेक्शन तो है बहुत ज़्यादा चीज़ों का, लेकिन इसमें जो प्रोसेसेस है वो सब अलग है। Creativity in mathematics is not as the same same as creativity in visual art. जो Creativity है, कोई एक स्टूडेंट है जिसके मैथमेटिक्स में बहुत Creativity है और वैसा सेम नहीं होगा Creativity जब कोई जो अलग स्टूडेंट है जिसके अंदर Creativity हो विजुअल आर्ट्स की। तो if a student decide to be creative in maths mathematics by deciding that कि two plus two is equals to three, that is not being creative. मतलब कि यहाँ पे कोई एक स्टूडेंट चाहता है कि मैं मैथमेटिक्स को Creativity, मैं मैथमेटिक्स में बहुत क्रिएटिव हूँ, मैं इसको two plus two is equals to three कर दूंगा प्रूफ, that is not, ये इस, इसमें चैप्टर में कहा गया है कि ये Creativity नहीं है, it is just silly, ये एक मिस्टेक है since the student is no longer doing mathematics. कि इससे ये पता चलता है कि स्टूडेंट एक मैथमेटिक्स में इंटरेस्टेड नहीं है, उसके अंदर क्रिएटिव नहीं है। Creativity involves being at the edge of a field but still being within it. Creativity क्या चाहिए इसमें, प्रैक्टिस चाहिए Creativity के लिए, और हमें ट्रेनिंग चाहिए बहुत ज़बरदस्त, तब जाके हमें किसी चीज़ की Creativity और मतलब हमें जिस चीज़ में मज़ा आने लगे उसको हम Creativity कहते हैं। Similar arguments can be made for the twenty first century skills. जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स के लिए भी आर्गूमेंट हो गया था, उन्होंने राइटर ने इसमें ये बताया है, सच एज प्रॉब्लम सॉल्विंग, कि मतलब कि जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स है प्रॉब्लम सॉल्विंग, इसकी कि कोई भी एक प्रॉब्लम हो तो उसको सॉल्विंग करना, फिर communication and learning how to learn, मतलब ये सीखना कि हमें सीखना कैसे है, तो इस, इसको भी सीखने के लिए यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में स्किल कहा गया है। There is some evidence that students who learn to work well with others one setting may be more effective doing so other so some transfer is definitely possible. इसमें ये, इसमें गाइस ये चैप्टर में यही सब कहा गया है कि जो नेक्स्ट आर्गूमेंट हो गया था किसके ऊपर कि जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के स्किल्स हैं, problem solving, communication, how to learn, ये सबको भी Creativity बताया गया है। फिर गाइस कुछ भी हो, जो इंपॉर्टेंट मैसेज है ये सब रिसर्च के ऊपर, इसका ये मतलब है कि अगर आप कोई स्टूडेंट है जो मैथमेटिक्स में इंटरेस्टेड है तो उसको जो, उसका जो इंटरेस्ट है वो मैथमेटिक्स की क्लासरूम में ही आएगा, उसको मज़ा आएगा मैथमेटिक्स के क्लासरूम में ही, ना कि वो कहीं एक मैथमेटिक्स का स्टूडेंट है जो मैथमेटिक्स में इंटरेस्टेड है और वो जाके आर्ट्स के रूम में बैठे तो उसको नहीं मज़ा आने वाला, उसको Creativity महसूस नहीं होगी। तो वो यही यही कहा गया है guys, if you want to student to think critically in history, अगर आप चाहते हो कि कोई स्टूडेंट जो सोचे वो हिस्ट्री के बारे में क्रिटिकली एकदम अच्छे से गहराई में जाके सोचे, तो उसको हमें हिस्ट्री सिखाना होगा हिस्ट्री के ही क्लासरूम में। Mastering disciplines, learning to disciplines को मास्टरिंग करना, लर्निंग टू कम्युनिकेट इफेक्टिवली, बातें अच्छे से कर लेना एक दूसरे से, engaging civically in discussion and argument, this have been and should remain at the forefront of all education. ये सब हमारे एजुकेशन में आजकल सिखाया जा रहा है। The ancients talk about the importance of understanding what is true. ये पहले, पहले क्या होता था कि आ, आ, लोगों को सिखाया जाता था कि सच क्या है, झूठ क्या है, ये सब सिखाया जाता है। व्हाट इज़ ब्यूटीफुल, कि कौन सी चीज़ें अच्छी है, कौन सी चीज़ें अच्छी नहीं है, एंड व्हाट इज़ गुड, कौन सी चीज़ें अच्छी है, कौन सा पर्सन अच्छा है, कौन सा वर्कर अच्छा है, कौन सा सिटीजन अच्छा है। This educational goals should be perennial. ये, ये अभी, ये एजुकेशनल गोल्स अभी हमेशा के लिए हो गए हैं। गाइस जो मैंने अभी आपको बताया ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स इतने बड़े पैराग्राफ में से, उसमें ही माइंड मैपिंग निकाल के दिया गया है। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स में क्या क्या है, communication skill, problem solving, transfer of transfer of skill, learning how to learn, ये सब थे ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स। अभी चलते हैं गाइस नेक्स्ट स्लाइड। फिर गाइस इसमें कहा गया है कि अगर स्कूल्स अगर क्रिएटिव सब्जेक्ट्स को अगर इंक्लूड करते हैं अपने जो, जो भी रेगुलर सब्जेक्ट्स है उसमें, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें हेल्प होगा, जो उनका रियल, रियल क्रिएटिव पोटेंशियल रहेगा इसमें फाइंड करने में उसमें हेल्प होगा। यही इसमें लिखा गया है guys. The answer is, the answer is no, although they certainly can if they forget two important lessons. First, that if the maximum number of children are to be given the greatest possible chance of realizing their creative potential. जैसा कि मैंने कहा, स्किल स्कूल्स को क्या करना है, स्कूल्स को जो उनके ब्रॉड रीच और ब्रॉड करिकुलम है उसमें उन जो रेगुलर सब्जेक्ट्स है उसमें उनको क्या इंक्लूड करना है, क्रिएटिव सब्जेक्ट्स को इंक्लूड करना है, that are visual and performing arts. ये अगर उन्होंने इंक्लूड किया तो इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को हेल्प होगा उनके क्रिएटिव पोटेंशियल को फाइंड करने में। तो चलिए चलते हैं गाइस हम नेक्स्ट स्लाइड पर। सो गाइस इसमें अभी माइंड मैपिंग दिया है पूरे चैप्टर का। देखिए अभी जो मैंने आप सभी को बताया पिछले दो स्लाइड्स में, तो उसमें देखिए क्या गया है, forefront of all education, all education. इसमें मास्टरिंग डिसिप्लिन दिया गया है, learning to communicate effectively, engaging civically in discussing and argument, so do school, school skill creativity, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है गाइस। और फिर इसमें एजुकेशनल गोल्स क्या क्या हैं जो स्कूल सिखाते हैं, what is true, what is beautiful, what is good. So guys ये था इस पूरे चैप्टर में। अभी हम चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पर।
एंड सेकेंड, फिर जो सेकेंड रीज़न है क्या है, and they that if they are serious about cultivating real creativity, अगर स्टूडेंट सच में सीरियस है उनके अंदर जो भी रियल Creativity है उसको कल्टीवेट करने में, तो they need to remember that creativity describes a whole collection of similar but different processes. अगर सच में अगर वो इंटरेस्टेड है तो ऐसे ही स्कूल को करना चाहिए। In other words they need to understand the central place of discipline in education. उनको समझ में आना चाहिए कि जो एजु-, जो एजुकेशन दे रही है हमारी स्कूल्स अभी हमें दे रहे हैं, उनसे ही, उससे ही तो हमें, अगर हम वो स्कूल्स के एजुकेशन लेंगे तभी हमें पता चलेगा कि हमारी Creativity क्या है, हमें किस में इंटरेस्ट है किसमें नहीं है। तो and take them as their starting point in curriculum design. इसमें लास्ट में चैप्टर में कहा गया है कि आप जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको, जो भी उनको अपने स्कूल्स को स्टार्टिंग पॉइंट समझना चाहिए कि उनके जो भी आगे करना है, जो जिसमें भी क्रिएटिव बनना है, तो जो स्कूल से वो स्टार्टिंग पॉइंट समझना है, फिर धीरे धीरे लेवल आगे बढ़ेगा, तभी जाके इसमें राइटर ने कहा है, इस चैप्टर के जो राइटर है जूलियन एस्टल ही है, इन्होंने ये चैप्टर लिखा है। चलिए guys, thank you for watching to the end. और गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, और जो हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नए वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।